तो दोस्तो आज की वीडियो के अंदर हम देखेंगे मार्च के लिए ऐसे कॉइन जिनके अच्छे वेंट आने वाले हैं और वो प्रटेंशली काफी अच्छा रिटर्न दे सकते हैं तो सबसे पहले फैब मंत को देखेंगे तो फैब मंत काफी अच्छा गया था जहांपर सारे कॉइन ने काफी अच्छा रिटर्न दिया था सरफ इन्सोलर को देखेंगे जिस सरफ 5% अपड गया था एक बाद वीडियो पर मैंने शेयर कर रहा हूं उसके बाद बाकि सारे तो अब बात करेंगे मार्च मंत की तो मार्च मंत के जो कॉइन उसके लिए मैं दोस्तों आपको पहली ही बोलूंगा कि यह मंत थोड़ा डिफरेंट मिरको यहां पर लग रहा है जहां पर वीडिल मोर केफुल ऑल्दो ऑल्ट मार्केट काफी ग्रीन है जहां पर मतलब सारे कोइन की पंप कर रहे है जिन कोइन के इमेंट है वो भी पंप कर रहा है तो ऐसे टाइम पर वी एफ टो बिलिटल मिट केफुल कि अगर एक बीटिसी का डंप आगे अच्छा वाला तो सब एकदम मतलब इतलो कम क्रेशिंग डाउन तो इसलिए यू आफ तू इन्वेस्ट क केफुली स्मार्टली भले फंडामेंटल स्ट्रॉंग हो चाहिए टेकनिकल अनरसीज भी आपको स्ट्रॉंग लग रहा है बट एनिटिंग केंचेंज कभी वी कुछ भी हो सकता है तो उसी एक अगर आप इन कोइन के इन्वेस्टमेंट करते हैं तो सबसे पहले थ्री पार् गलत भी जाते हैं तबी भी आप प्रॉफिट में निकल जाएं वो भी वीडियो आप ज़रू दिखना है यह दोनों वीडियो की लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे तो दोस्तों यह कुछ डिस्क्लेमर हो गया जो चीज़े में आपको बताना चाहरा था कि य जो पहला इवेंट इनका वो यह है कि बाइनस अपनी खुद की ब्लॉक्चेन लेके आने वाले जो अभी उधार की ब्लॉक्चेन पर चल रहे हैं वहां से मूव करके खुद की अपनी ब्लॉक्चेन के ऊपर आ जाएंगे और पर पॉजिटिव चीज एक यह है कि इन्होंने काफी सारे ICO प्रजेक्स के बारे में एक हिंट दिया था कि उनसे भी ICO प्रजेक्स नहीं मतलब existing जो प्रजेक्स हैं जो भी लिस्टेड हैं उनसे भी बात करी हुए यह और वो जो प्रजेक्स हैं जो दूसरी ब्लॉक्चेन के ऊपर बेस्ट हैं Ethereum नियो या जो भी ब्लॉक प्लस यहाँ पर इनका जब बाइनस का खुद का मेंनेट आ जाएगा तब इनका जो बाइनस का डिसेंटलाइज एक्सचेंज है वो भी लॉंच जाएगा फुली एंड उसके उपर भी अगर टोकन्स लिस्ट करने हैं तो लिस्ट करने के लिए उन्होंने बोला है कि आपको 100,000 डॉलर्स पे करने पड़ेंगे इन BNB टोकन तो यहाँ पर अगर किसी भी ICO प्रजेक्ट को अगर अपने टोकन्स लिस्ट करवाने है तो उनको BNB पे करना पड़ेगा 100,000 डॉलर्स वर्थ और वो परचेस यह सरफ एक्सचेंज के उपर से कर सकते हैं तो उससे इसके चांसे और बढ़ जाते हैं कि जब वो खरीदने आएंगे एक्सचेंज के उपर तो BNB खरीदेंगे तो normal publics ही खरीदेंगे कई और से तो खरीद नहीं सकते सिर्फ Binance पे लिस्टेड है तो उससे Binance की प्राइज और राइस करेगी और इतने सारे प्रजेक्स है और Binance तो आ BNB की प्राइस बढ़ सकती है इन वे काफी लोग यह बोलते है कि गलत है Binance हट चीज के अंदर अपने को दालने की कुछ इच करता है usability बढ़ाने के लिए बट यह गलत कैसे है मतलब सही तो है उनका खुद का token है उसकी usability होनी चाहिए अपने खुद के प्रजेक्ट का अगर यह एक तरह से लोगों को push नहीं करेंगे कि इसको आप use करो तो इनका product यह जो उनका token है आगे बढ़ेगा कैसे तो innovate is good कि यह सब सची चीज है कि यहाँ पर जब यह बोलते हैं बाकी projects को कि अगर आपको अपने token को list कराना तो BNB में pay करो ICO करना है तो उसमें BNB में करो I don't know कहीं लोग इसको गलत क्यों मानते हैं but that is my viewpoint तो यहाँ पर इनका decentralized exchange आजाएगा which is also positive नए projects वगरा हैंगे वो list होंगे and उसके बाद जो एक और बड़ी चीज यहाँ पर होने वाली है वो यह है कि यहाँ पर अब Binance ने every month अपना ICO करना start कर दिया Binance launch pad या Binance pump pad के उपर पहले BTT के हुआ था जहाँ पर TRX and BNB से आप participate कर सकते थे उसके बाद Fetch.EI के हुआ जहाँ पर आप BNB के थूई participate कर सकते थे आज ही इन्होंने announcement करा है कि seller करके एक नए ICO है जिसको 14 days के अंदर वापस March end तक वहाँ पर इनका ICO होगा and अगर आपको part लेना है तो यहाँ B BNB token के थूई purchase करके enter कर सकते हो and overall यहाँ पर seller 4 million dollars यहाँ पर एक तरह से raise करना चाते है तो यह BNB अगर लोग खरीदेंगे तो यह exchange सी खरीदेंगे तो उससे भी price थोड़ा सी push यहाँ पर होनी चाहिए इतना ज़दा significant नहीं but still 4 million भी बड़ा amount यहाँ पर होता है and every month अगर इस तरह से ICOs लेके आएंगे and Binance launchpad ही नया एक तरीका बन जाएगा successful ICO करनेगा तो उससे Binance अगर हर ICO में सिब BNB सी अप enter कर सकते हो तो definitely इसकी usability और use और demand और बड़ेगी तो price भी इसका और rise करेगा plus उसके बाद Binance का quarterly coin burn होता है वो भी आएगा वो 15th and 17th of April को होगा although यह यह BNB के तरह आप participate कर सकते हो फिर coin burn आएगा तो इतने सारे events की बीच में FOMO के बीच में छोटी सी news भी एक तरह से और FOMO को थोड़ा push लगा देती है तो in a way यह सारी की सारी चीजे मिलके मतलब it is a good marketing या मतलब FOMO वाला time jumper price rise करने चाए तो इस सारे के सारे events जो आने वाल लेकिन इनोंने काफी यह hint दियें कि मतलब it will come soon ज्यादा time नहीं लगेगा तो हमें expecting एक दो महीने में में भी आना जाना चाहिए, March मतलब भी चालो है, March में नहीं आए तो April तक आई जाना चाहिए, तो यह मैंने एक तरह से यहाँ पर idea लगा है, तो definitely BNB is something जो आप hold कर सकते in fact if you want to and जब तक इनका mainnet वगरे नहीं आता है, काफी सारी चीज़े इनोंने plan कर रखिए, तो दोस्तों यह हो गया पहला coin, अब next coin के हम बात करेंगे तो वो है IOTX, and IOTX का mainnet आने वाला है, जो 31st of March से पहले आएगा, अभी तक इनकी date confirmed नहीं है कि कॉन सी date को exactly यह mainnet आने व के लिए IOTX टेक कर सकते हो सारी चीज़े, लेकिन date जो अभी तक confirm नहीं है, लेकिन हम जल्दी उसको announce कर देंगे, तो प्रॉबली हो सकता है इस हफते में करें, अगले हफते में करें, जब भी वो होगा, मतलब उससे definitely price का थोड़ा jump यहां पर IOTX के अंदर आना चाहिए, त जो Q1 है, यह 2019 के लिए, तो मतलब March, 31st March 2019 से पहली, लेकिन अभी तक इनोंने date के उपर कुछ confirmation दी नहीं है, अगर आप इनकी telegram के उपर देखेंगे, तो यह यह बोल रहे हैं कहा, it will come, it will come, and we will make a announcement soon, and recently इनने telegram के उपर यह भी चीज़ बोली थी, कि यहां पर जो इनका mainnet आने वाला है, उसका जो code है, वो हमने अभी security audit के लिए और इस चीज़ के लिए sent के है, and security audit जो normally होता है, वो 2-3 हफते ले सकता है, and at times, अगर security audit के अंदर कोई bug या फिर कुछ भी गलत चीज़ पकड़ी जाती है, कि code के अंदर आपको change करना चाहिए, fix करना पड़ेगा, तो March के अंदर ही 31st March से पहली, जो अपना mainnet है, उसका announcement कर दें, तो definitely जब भी ये news आईगी, इसकी price और spike करेगी, and in fact, अगर April में भी आता है, तब तक FOMO तो create रहे गा है, क्योंकि mainnet आने वाला है, mainnet आएगा, तो price तो increase होगी, तो that is also good, and in the end, quark chain की price को तो jump होना है, क्योंकि स तो private investors को लिए, इन्होंने ये चीज़ बोली, कि आपके tokens तब तक locked रहेंगे, जब तक हमारा mainnet नहीं आता, तो जब इनका mainnet आएगा, उसके बाद जाके, जो इनके private investors हो, उनके token unlock होगे, जहाँ पर वो बेचने के stage पर होगे, कि अब हम बेच पाएंगे, तो वहाँ पर वो अच्छा major pump blockchain के अंदर आ सकता है with time, क्योंकि definitely ये private investor वाला situation देखके, क्योंकि उनको भी अपना profit book करना ही होगा, प्लस ये mainnet वगरे, चाहे March में आता है, April में आता है, overall, it is a project जो अच्छा perform भी कर सकता है, team वगरे भी, अच्छे contacts भी इनके, तो ये भी a coin है, जिसको आप definitely देख सकते हो, March, April तक, अब 4th coin की बात करेंगे, तो 4th coin है, या पर QLC chain, जिसका भी mainnet आने वाला है, मतलब इनका जो mainnet आने वाला है, उसका इन्होंने promise ये करा था, कि हमारा जो mainnet है, वो आएगा March 2019 तक, and ये November, December 2018 में इन्होंने announcement करा था, लेकिन अभी तक this cube पर कुछ confirmation आय नहीं है, मतलब, in fact, इन्होंने यहां पर ये चीज़ बुली थी, कि हमार जो block lattice, mainnet है, वो आएगा global SMS billing and clearance platform के साथ में, and इन्होंने बुला था, global SMS billing and clearance, ये जो है, इसका हमने जो launch date टागेट करिए, वो है March 2019, तो ये साथ मी mainnet आना चाहिए था, लेकिन अगर, recently मैंने एक ची कि महां पर ये लोग कुछ नए co-developers को हायर करने की कोशिच कर रहे हैं, और ये 11 देस पहले इन्होंने ये post डाला है, तो उससे I was not sure कि इनका, जो mainnet के लिए जो इन्होंने प्लान किया था, वो time पे है कि नहीं है, क्योंकि पहले भी QLC एक बार इसको mainnet release को delay कर चुके है, प में इनका सारा जो mainnet वगरे वो prepare हो गया हो, लेकिन अभी तो कुछ further clarification नहीं आए, तो mainnet तो इनका आएगा, maybe March, maybe April कभी भी आ सकते है, तो थोड़ा सा इसके अंदर just be a little bit careful, यहाँ पर delay भी हो सकता है, या फिर यह भी हो सकता है, एकदम से निकल के आ जाए कि मार्च में, अगर इसको pick करो, तो थोड़ा सा ध्यान रखना है, इसके अंदर, तो next coin जो है, उसके बात दोस्तो, जो last coin है, वो है ELF, और इनका mainnet जो है, वो भी आने वाला है, Q1 2019 मतलब 31st of March से पहले, जहां पर यह अपना mainnet launch करेंगे, and इनकी telegram के उपर भी, मैं information find out करने की उशिच कर तो इन्होंने भी इस चीज़ के उपर कोई announcement दिया नहीं कि exact date क्या है, although इनके admins यह बोर रहे हैं कि हमारा जो mainnet है, वो Q1 2019 में ही planned है, and उसमें कोई problem नहीं, मतलब हम 31st March से पहले ही कर देंगे, but date जो है, हम आगे जाके अभी announce करेंगे, तो तब तक के लिए, मतलब आप थो WLC की date confirmed है, in fact, किसी भी यहाँ पर project की date confirmed नहीं है, सबने यहाँ पर एक तरह से Q1 का एक रफ आइडिया है, Binance ने तो ऐसे कुछ commitment नहीं है, लिकिन बाकी सारे के सारे projects Q1 वाली है, जिरोंने भी तक date confirmed नहीं करी है, तो I am hoping within next few days में कुछ ना कुछ update यहाँ पर आजाए, बाकी लोगों के अंदर FOMO बहुत है, इन coins को लेके कि हाँ इसका mainnet event आएगा, and coins भी यह ठीक है, जो अच्छा perform कर सकते है, mainnet भी बड़ा event होगा, तो आपर return मिल सकता है, तो in coins के अंदर आप safely investment कर सकते है, FOMO में बाय मत करना, dip के अंदर इसको parts के अंदर बाय करना, सोच समझ के अगर मतलब एक price पे buy कर लिया, for example, यहाँ पर आपने quark chain को 230 पे बाय कर लिया, तो एक part अपने हाथ में hold करके रखना कि 230 से नीचे गया, 800 सतोशी पे आगया, तो वहाँ पर बाय कर लूँगा, फिर वहाँ पर बाय कर लिया, उससे नीचे भी गिनने के chances हुए, अगर 750 पे गया, तो वहाँ के लिए भी थोड़ी से बीटी से रखना, वहाँ पर भी बाय कर लिया, तो ऐसे कि average आउट करके आप smart investing कर सकते हो, ने तो क्या होगा, भाग के सीधे 830 पे पुरा खरीद लोगे, और फिर नीचे गरेगा, तो ऐसे हो जाओगे, कह रहे है, यार मैं 800 पे ख शेयर कर रहा हूँ, आपको बता रहा हूँ कि इसके अंदर potential है, यहाँ पर आप smartness आपको दिखानी है, कि आप कौन सी price में enter करोगे, कौन सी price पे आप exit करोगे, क्योंकि अगर आप पूरी जिंदगी यही चीज होचते रहे जाओगे, कि मेरको बस कोई बताने वाला हो, कि enter करो, exit करो, तब तो आप smart trader बनी नहीं पाओगे, तो इसलिए इस तरह से सोचना चालू करो, कि मैं को smart trader कैसे बनना है, कि मैं किसी के ओपर dependent नहीं रहे हूँ, मैं को information जो चाहिए हूँ, मैं को logo से मिल जाए, youtube से, twitter से, कहीं से भी, and in the end, enter करना, exit करना, उसके लिए मैं खुद capable हूँ, आपको क्या tools चीए है, क्या चीज़ सीखनी है, उसके लिए, सिखानी के लिए हम लोग यहाँ पर है, हमने काफी सारे videos आपके लिए already बना रखे है, risk management के ओपर, 3 part investment के ओपर, TA के ओपर काफी सारे videos है, FA के ओपर भी एक video है, जो ready है, मेरा वो भी बहुत जल्दी आन तो दोस्तो, I hope यह video आपके लिए helpful हो, और अगर आपको यह video अच्छा लग आप चाहते हैं, इसी तरह के regular videos में every month बनाऊं, जहां पर आपको मैं बताऊं कौन से अच्छे events आने वाले, मेरे according जो मेरे को ठीक लगते हैं, तो आप जरूर इस video को like जरूर करिएगा, it always motivates us, क्य तो इस giveaway के अंदर आप पार्ट ले सकते हैं, आपको description के नीचे या फिर में comments में पिन भी कर दूँगा, आपको GLEM का एक link मिलेगा, उसके अंदर कुछ टास्क होंगे, आपको वो करने होंगे, तो तुटर के ओपर भी मेरे को आप टैक कर सकते हैं, आपके तीन फ्रेंज को follow करते हैं, तो इससे भी motivation मिलता है, तो तीन Ledger Nano S जो है उसका giveaway होगा, and most probably उसके अंदर, I am trying कि, यहाँ पर crypto India लिखा हुआ है आप लोगो को, तो special Ledger Nano S होंगे, जो आप लोगो को तीन में giveaway करूँगा, तो उसका, आप अगर इसमें पार्ट लेना चाते हैं, तो definitely नीचे link हो होगे, मतलब एक-दो हजार तो नहीं रखोगे, तो इसके लिए it is very important कि आप इसको Amazon वगरे से बाइ नहीं करो, क्योंकि Amazon पे हो सकता है आपको थोड़ा सा गलत या-fake या कुछ, मतलब मिस्यूस किया हुआ, technical कुछ गडबड करके, आपको ऐसे कोई भेज दे, दूसरे sellers, ल पर आपके नहीं जोईन करी, और गिववे पार्ट लेली के लिए नीचे description में link है, उसमें पार्ट लीजिए, और मैं तीन random winners को select करूंगा, जिनको Ledger Nano S मिलेंगे, बस follow-out जगे करना है, तो thank you so much, बाकी जल्दी आपके लिए और भी वीडियो लेक के आते हैं, तब तक के ल र्ट नहीं करूंगे, तब तब नहीं करते हैं, झाला है, तब नहीं हैं, तो ढ Care?